Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. तो हम अब आज ये डिस्कस करेंगे कि कैसे हम TestNG के मेथड्स को यूज़ करके वैलिडेशन कर, कर सकते हैं। तो हम क्लास इस बार यहाँ बनाएंगे जहाँ पर हमने मेवन से TestNG को पहले इंपोर्ट कर रखा था। तो सेम क्लास नेम देते हैं, let's say testing, यहाँ से उठा लेते हैं टेस्टिंग Validations, या इसी क्लास को एक्चुअल में मूव कर देते हैं हम यहाँ पे। तो हमारे पास ये क्लास यहाँ आ गई। ये हमने इसलिए किया क्योंकि हमारे पास यहाँ पर TestNG की जार अवेलेबल है जो हमने इंपोर्ट करी थी pom.xml को यूज करके पहले। इसको आप सिंपली डाउनलोड भी कर सकते हैं जार को, और यहाँ पर आप बिल्ड पाथ चेंज करके बिल्ड पाथ में जाके कॉन्फ़िगर बिल्ड पाथ और ऐड एक्सटर्नल जार्स करके, या कोई भी जार, यहाँ मेरे कोई जार है या कोई और जार, TestNG की जार आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे C users Nishant M two TestNG, यहाँ आप TestNG की जार सर्च करके उसे इंपोर्ट करेंगे। और ये जैसे जार है आप इसको ऐड करेंगे, यहाँ ऐड हो गई, और अप्लाई करके ओके करेंगे, इसे रन करेंगे बैकग्राउंड में, तो ये यहाँ पर भी TestNG का सपोर्ट आ जाएगा। तो अब यहाँ पर आप जाएंगे और यहाँ पर आप कहीं पर एट the rate test, एक TestNG की बेसिक नोटेशन है, इसको लिखेंगे तो आप आगे इसको इंपोर्ट कर पाएंगे। जैसे import O R G dot testng dot annotations dot star, तो ये आपकी at the rate test import हो गई है। आगे आप अपना मेथड यहाँ लिख सकते हैं पब्लिक वॉइड टेस्ट, और आपका ये टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसे करके आप TestNG को भी इंपोर्ट कर सकते हैं डिफरेंट तरीके से। पहले हमने पॉम से किया था तो एरर हट गया, तो हम इसी में यूज कर लेते हैं आगे इसे।
तो अभी हम क्या कर रहे थे कि हमने एक टेस्ट किया और उसके बाद हम इसमें असर्ट यूज कर सकते हैं। तो जो ये काम हम यहाँ ऐसे कर रहे थे, तो हम क्या करेंगे, assert dot assert equal, equal में मेरा boolean, byte, character, collection, double, integer सब अवेलेबल है, लेकिन मैं स्ट्रिंग करूंगा। अगर मैं सिंपल वन और टू ऐसे देता हूं, let's say इसको हम डिफरेंट मेथड में लिखते हैं। यहाँ पर मैं इसको एट the rate test करके भी चला सकता हूँ, या एक मेन मेथड को कमेंट करके, जैसे ये कमेंट किया और फिर चला सकता हूँ। इंपोर्ट किया, TestNG से कर रहे हैं तो TestNG से कर रहे हैं, आप जे यूनिट भी यूज कर सकते हैं। और assert dot assert equal को यूज करके आप जब इसमें रन करेंगे तो ये कह रहा है कि असर्शन एरर एक्सपेक्टेड टू था लेकिन एक वन मिला। यहाँ पर अगर दोनों वन करेंगे तो फिर से इसको रन किया हमने वन करने के बाद, तो अब की बार एरर नहीं आना चाहिए और आपका ये टेस्ट केस पास हो जाना चाहिए, क्योंकि आपने कुछ प्रिंट नहीं कराया तो यहाँ पर कुछ प्रिंट नहीं हुआ। तो इसके बाद अब हम क्या करेंगे, सेम असर्ट को अगर मान लो मैं इंटीजर की तरह भी यूज कर सकता हूँ और फिर से रन करूंगा तो यहाँ पर कुछ प्रिंट नहीं होगा क्योंकि वो एरर नहीं दे रहा। लेकिन अगर टू और वन को करूंगा और रन करूंगा तो इसने मुझे एरर दे दिया। ऐसे ही हम करेक्टर, स्ट्रिंग, एरे सबके साथ यूज कर सकते हैं। तो हम वापस चलते हैं अपने टेस्ट केस के ऊपर, कैसे ये असर्ट वहां अप्लाई होगा। ये बहुत ही कॉमन तरीका है यूज करने का असर्ट को। तो हमने यहाँ पर इसको दोबारा से चेंज करते हैं, इसको कमेंट करते हैं पुराने कोड को, और यहाँ पर assert डॉट assert इक्वल फिर से डालेंगे। तो यहाँ पर जो मेरा एक्चुअल है वो मेरा है चेक डॉट गेट टेक्स्ट, ये मेरी स्ट्रिंग है, और जो मुझे एक्सपेक्टेड है वो मेरा ये वैल्यू है। ये हटा देंगे अभी के लिए हम। तो ये हमारा असर्ट डॉट असर्ट इक्वल हो गया, इसको कोड को ही हटा देते हैं अभी के लिए। अब इसे फिर से एग्जीक्यूट करते हैं।
हम ये जे यूनिट वाला यूज़ कर रहे हैं गलती से, इसको TestNG वाला इंपोर्ट करेंगे। ऑलमोस्ट सेम है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बट TestNG अपग्रेड है जे यूनिट का, तो हम TestNG यूज़ कर रहे हैं। इसे एग्जीक्यूट करेंगे। पुराना ब्राउज़र को क्लोज कर देते हैं, नया ब्राउज़र खुला, नेविगेट किया और अब हम यहाँ जाएंगे तो हमें कोई एरर नहीं मिला। लेकिन अगर हम यहाँ पर कुछ और लिख देते हैं, टेक्स्ट को चेंज कर देते हैं और फिर से एग्जीक्यूट करते हैं, पुराने ब्राउज़र को क्लोज कर देते हैं, तो आपके केस में पहले आपने वो प्रिंट कराया था फेलियर, लेकिन आपके केस में आपको खुद से ही एरर मिल जाएगी। आपको सिंपल एक अलर्ट यूज करना है, सॉरी असर्ट यूज करना है। तो अभी मेरा ये नेविगेट करेगा। पेज लोड होने के बाद थोड़ा लोडिंग टाइम ज़्यादा हो रहा है rediff.com का। आपकी यहाँ पर हमने टेक्स्ट चेंज कर रखा है। मेरा पेज लोड, उसको मैं स्टॉप कर देता हूँ पेज लोडिंग को, और उसको दोबारा से एग्जीक्यूट कर देता हूँ क्योंकि टाइम ज़्यादा ले रहा था। ब्राउज़र खुल गया, नेविगेट किया रेडिफ पे, नेविगेट किया आफ्टर क्लिकिंग रेडिफ मेल, और यहाँ पर आपको प्रॉपर असर्शन एरर मिल गया कि हमारे को क्या एक्सपेक्टेड था और क्या एक्चुअल में मिला है। एक्सपेक्टेड था जो हमने दिया है यहाँ पर, लेकिन actual text create a new account ही था। तो ऐसे हम डिफरेंट Validations कर सकते हैं सिंपली, जिससे हमें पता चलेगा कि क्या एक्चुअल में हमारा वो पेज खुला है। और आप सिर्फ टेक्स्ट नहीं, जैसे हमने पहले एट्रीब्यूट्स उठाए थे वो उसको भी उठा सकते हैं।
और उस एट्रीब्यूट से भी वैलिडेट कर सकते हैं, जैसे एच आर ई एफ हो गया, सोर्स हो गया या डिफरेंट अदर एट्रीब्यूट्स। और इससे हमारे को असर्ट से बहुत ही हेल्पफुल मिलता है, क्योंकि आप सिंगल लाइन में पूरी वैलिडेशन का कोड लिख रहे हैं। आप सिंपल एक वैलिडेशन का मेथड बना के भी इसे यूज कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you.